नमस्कार, मेरा नाम है शिवांगी और आप देख रहे हैं सारा सच। आज इस वीडियो में जानेंगे गेट खुलने में हुई देरी तो कैसे एक महिला ने सोसाइटी के guard को दी भद्दी भद्दी गालियां। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ग्रैंड ओमैक्स सोसाइटी में श्रीकांत त्यागी द्वारा एक महिला के साथ अभद्रता का मामला अभी शांत भी नहीं हुआ था कि एक और मामला Noida के सेक्टर 128 से के जेपी सोसाइटी से सामने आ रहा है, जहां एक महिला गार्डों के साथ अभद्रता और मारपीट करती नजर आ रही है। वायरल वीडियो में महिला न सिर्फ भद्दी भद्दी गालियां दे रही है, बल्कि एक guard का कॉलर पकड़कर उसे घसीटती हुई नजर भी आ रही है। अब सोशल मीडिया पर यह वीडियो काफी तेजी से वायरल हो रहा है। वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस भी हरकत में आ गई और हिरासत में लेकर पूछताछ की। उसके बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। अब जेल भेजने की तैयारी की जा रही है। दरअसल सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें एक महिला जिसका नाम भव्या रॉय बताया जा रहा है, वह तीन गार्डों को गालियां देती नजर आ रही है। बताया जा रहा है कि गेट खोलने में हुई देरी के बाद महिला आग बबूला हो गई और भद्दी भद्दी गालियां देने लगी। इतना ही नहीं, एक guard का कॉलर पकड़कर उसे खींचती हुई नजर आ रही है। इसके अलावा वह बिहारियों को लेकर भी अपशब्द बोल रही है। हालांकि अब जैसे ही वीडियो वायरल हुआ, Noida पुलिस एक्शन में आई और मुकदमा दर्ज करते हुए आरोपी महिला भव्या रॉय को हिरासत में लेकर पूछताछ की। पूछताछ के बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। अब उसे आईपीसी की अलग-अलग धाराओं में मुकदमा दर्ज कर आरोपी को जेल भेजने की तैयारी है। बता दें कि ये पूरा मामला 20 अगस्त की है। वीडियो भी शनिवार को ही वायरल हुआ था। वैसे वायरल होते ही, वीडियो वायरल होते ही पुलिस भी एक्शन में आ गई और महिला को हिरासत में ले लिया गया। जानकारी के मुताबिक आपको बता दें कि शांति भंग के अलावा अन्य धाराओं में मुकदमा दर्ज किया जा रहा है। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक कहा जा रहा है कि आरोपी महिला नशे में धुत थी। वो न सिर्फ गार्डों से बदसलूकी कर रही थी, बल्कि बिहार के लोगों के खिलाफ भी भद्दी भद्दी टिप्पणी करती भी नजर आ रही है। महिला इस के इस व्यवहार के बाद सोसाइटी के लोगों में भी रोष व्याप्त है। इतना ही नहीं, महिला पुलिस की वैन में नहीं बल्कि अपनी गाड़ी में पुलिस थाने पहुंची है, जिस पर भी अब सवाल उठने लगे हैं। वैसे आपको बता दें कि आरोपी महिला भव्या रॉय पेशे से वकील बताई जा रही है। फिलहाल उसकी गाड़ी को भी पुलिस ने जब्त कर लिया है। भव्या रॉय से जब बातचीत करने की कोशिश की गई तो उन्होंने कहा कि उन्होंने कोई अपराध नहीं किया है। उधर पीड़ित guard अनूप कुमार ने बताया कि वह यूपी के बुलंदशहर जिले का रहने वाला है। शनिवार शाम करीब साढ़े पाँच बजे की घटना है जब भव्या रॉय अपने कार से सोसाइटी पहुंची। अनूप कुमार ने बताया कि वह नियम के मुताबिक गाड़ी का नंबर नोट कर रहा था। इस बीच तेज रफ्तार से वो गाड़ी लेकर अंदर आई और उतरते ही आग बबूला हो गई। अनूप कुमार ने बताया कि यह पहली घटना नहीं है, इससे पहले भी भव्या रॉय ऐसी हरकतें कर चुकी है।
हालांकि यहाँ सबसे हैरत करने वाली बात यह है कि भव्या रॉय पेशे से वकील है। वो वकील जिसको मुंहजबानी आईपीसी की धाराएं रटी होती है, वो वकील जो कोर्ट में दूसरों को न्याय दिलाने का काम करते हैं, वो खुलेआम वो महिला इस तरह की अभद्रता करते हुए नजर आ रही है, जबकि वो जानती है कि इससे उसको किस प्रकार की सजा मिल सकती है। हालांकि उसको गिरफ्तार कर लिया गया है। आज की वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए देखते रहें सारा सच।